राधे राधे सभी को। साथियों, आज हम Analogy से संबंधित कुछ Important Question लेके आए हैं और ये क्वेश्चन जो है काफ़ी ज़्यादा रिपीट हो रहे हैं एग्जाम के अंदर। ब्रैकेट के अंदर आपको संख्या दे दी जाती है और उन संख्याओं के बीच में कोई ना कोई संबंध होता है, उस संबंध को पता करके आपको विकल्प में वही संबंध चेक करना होता है। तो ये क्वेश्चन जो है काफ़ी ज़्यादा पूछे जा रहे हैं Analogy के टॉपिक से। तो आज हम इन क्वेश्चनों को सॉल्व करेंगे और कभी भी ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं तो आप इजीली कर पाएंगे। तो वीडियो को पूरा अंत तक देख लेना और अगर आप चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन क्लिक कर लेना ताकि आपके पास सारे नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पहुंचते रहें। तो चलते हैं कैसे सॉल्व करेंगे देख लेते हैं। तो साथियों सबसे पहले आपको ध्यान देना है जो नंबर दे रखा है ब्रैकेट के अंदर पंद्रह इक्कीस अट्ठाईस। तो सबसे पहले हम यहाँ पे बनाएंगे दो पेयर। दो पेयर कैसे बनाएंगे, इक्कीस और पंद्रह का एक पेयर बनेगा और दूसरा पेयर बनेगा अट्ठाईस और इक्कीस का। ठीक है, दो पेयर बना लेंगे हम तीन नंबरों के। दो पेयर बनाने के बाद हमें इन पेयरों के डिफरेंस चेक करने हैं। इक्कीस से पंद्रह के बीच में हमें डिफरेंस मिलेगा सात का, उसी प्रकार अट्ठाईस से इक्कीस के बीच में हमें डिफरेंस मिलेगा सात का। तो हमें यही डिफरेंस यानी कि यही लॉजिक जो है अपने ऑप्शन में लगाना है और जिसके अंदर भी हमें डिफरेंस सेम मिल जाएगा। डिफरेंस सेम का मतलब है कि वहाँ पे कुछ भी हो, नंबर कुछ भी हो, बस सेम आना चाहिए दोनों पेयर में। तो जैसे कि हम पहले वाला ऑप्शन चेक करेंगे, यहाँ पे हमें दे रखा है पच्चीस चालीस छप्पन। तो सबसे पहले हम बनाएंगे पेयर, चालीस और पच्चीस का एक पेयर बन जाएगा, उसी प्रकार छप्पन और चालीस का एक पेयर बन जाएगा। तो यहाँ पे हम डिफरेंस चेक करेंगे तो कितना मिलेगा यहाँ पे हमें पंद्रह का, और छप्पन और चालीस से मिलेगा हमें सोलह का, यानी कि ऑप्शन एक इसका राइट आंसर नहीं बनेगा। सेकंड वाला चेक कर लेंगे, बीस अट्ठाईस छत्तीस में, तो अट्ठाईस और बीस का एक पेयर बन जाएगा, उसी प्रकार छत्तीस और अट्ठाईस का एक पेयर बन जाएगा। तो अगर हम यहाँ पे डिफरेंस चेक करें तो यहाँ में हमें आठ का डिफरेंस मिलेगा, उसी प्रकार छत्तीस और अट्ठाईस के बीच में हमें आठ का डिफरेंस मिलेगा। तो हम कह सकते हैं ऑप्शन बी हमारा राइट आंसर बन जाएगा, क्योंकि यहाँ पे डिफरेंस जो है सेम है। जिस प्रकार डिफरेंस हमें चाहिए था हमारे दिए गए क्वेश्चन के अंदर, उसी प्रकार का जो लॉजिक जो है हमें ऑप्शन बी में मिल रहा है, इसलिए इसका राइट आंसर बी बन जाएगा। तो आपको इसी तरीके से संख्या समूह के क्वेश्चन को करना होगा। ये क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा रिपीट हो रहे हैं एग्जाम के अंदर, चाहे आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हो। ठीक है, इसी के आधार पर हम और भी क्वेश्चन करेंगे, तो आपको अब उन क्वेश्चनों को सॉल्व करना है, खुद से ट्राई करना है, मैं भी करूंगा और आपको भी ट्राई करना है। और साथ में अगर आप Daily News Paper चाहते हैं तो मैंने एक WhatsApp Channel बना रखा है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, जहां पे मैं Daily News Paper डाल देता हूं पीडीएफ में, तो आपको ईजिली सारे के सारे न्यूज़पेपर मेरे WhatsApp Channel पे मिल जाएंगे, तो ज्वाइन कर लेना। अदर स्टडी मटेरियल भी डाल देता हूं तो वो भी मिल जाएंगे, तो व्हाट्सअप का लिंक डिस्क्रिप्शन में ज्वाइन कर लेना। ठीक है, क्वेश्चन नंबर दो देख लो। क्वेश्चन नंबर एक के आधार पर ये क्वेश्चन बना हुआ है, तो आपको ध्यानपूर्वक क्वेश्चन करना है। देखो कैसे करेंगे। सबसे पहले हम क्या करेंगे, दो पेयर बनाएंगे। दो पेयर कैसे बनेंगे, तेरह और सात का एक पेयर बनाएंगे। उसके बाद बीस और तेरह का एक पेयर बनाएंगे। ठीक है, दो पेयर बनाने के बाद हम डिफरेंस चेक करेंगे। तेरह और सात के बीच में हमें छः का डिफरेंस मिलेगा। उसी प्रकार बीस और तेरह के बीच में हमें सात का डिफरेंस मिलेगा। तो यहाँ पे हमें डिफरेंस मिल चुका है छः और सात का। अब ये डिफरेंस हमें जो है विकल्प में चेक करना है किस वाले के पास हमें इस तरीके का डिफरेंस मिलेगा। तो सबसे पहले हम ऑप्शन फर्स्ट वाला चेक करेंगे, दस अठारह चौबीस। तो यहाँ पे जो पेयर बनेंगे वो बनेगा अठारह दस का और बनेगा चौबीस अठारह का। अगर हम यहाँ पे डिफरेंस चेक करने जाएं तो यहाँ पे आठ का मिलेगा और यहाँ पे कितने का मिलेगा, छः का। तो यहाँ पे अगर आप डिफरेंस देखोगे दो संख्याओं का हो रहा है, जबकि यहाँ पे जो डिफरेंस था एक संख्या था छः और सात, जबकि यहाँ पे क्या हो रहा है आठ और छः। तो इसलिए पहले वाला ऑप्शन सही नहीं जाएगा। उसी प्रकार हम सेकंड वाला चेक करें, उन्नीस और बारह का एक पेयर बनेगा और उनतीस और उन्नीस का एक पेयर बनेगा। तो अगर आप यहाँ पे चेक करोगे सात और दस का यहाँ पे आपको डिफरेंस दिखेगा, यानी कि सेकंड वाला भी हमारा राइट आंसर नहीं जाएगा। उसी प्रकार हम थर्ड वाला चेक करेंगे उन्नीस पंद्रह तेईस में। तो उन्नीस पंद्रह तेईस में हमारा क्या पेयर बनेंगे, पंद्रह और नौ का एक पेयर बनेगा और तेईस और पंद्रह का एक पेयर बनेगा। तो अगर हम यहाँ पे डिफरेंस चेक करें तो यहाँ पे कितना मिलेगा हमें डिफरेंस, छः का और आठ का। तो यहाँ पे भी हमारा डिफरेंस जो है सही नहीं जा रहा है, यहाँ पे भी दो संख्याओं का डिफरेंस आ रहा है, तो यानी कि ऑप्शन थर्ड वाला भी इसका राइट आंसर नहीं बनेगा। तो ऑटोमेटिकली फोर्थ वाला इसका राइट आंसर बन जाएगा। अगर हम डिफरेंस चेक करने जाएं तो दस और चार का एक पेयर बनेगा और सत्रह और दस का एक पेयर बनेगा। अगर हम डिफरेंस चेक करें छः और सात, तो हम कह सकते हैं ऑप्शन फोर्थ इसका राइट आंसर है, क्योंकि यहाँ पे जो डिफरेंस है दिए गए क्वेश्चन से संबंध खा रहा है, मैच कर रहा है, और इसलिए ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। तो आप देख सकते हो इन क्वेश्चनों को सॉल्व करने का जो बहुत ईजी सा लॉजिक है, बस आपको डिफरेंस चेक करना होता है, पेयर बनाने होते हैं। अगर आप पेयर बना लेते हो तो आप इजीली जो है इन क्वेश्चनों को कर पाएंगे। ठीक है, क्वेश्चन नंबर तीन है और यहाँ पे जो हमें नंबर दे रखे हैं वो है दस उन्नीस बत्तीस। देखो कैसे करेंगे अलग क्वेश्चन, थोड़ा सा अलग लॉजिक लगने वाला है यहाँ पे। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, उन्नीस और दस को अब ऐड करेंगे, यहाँ से हमें मिलेगा कितना, उनतीस, और उनतीस के अंदर हम प्लस करेंगे कितने को, थ्री को, तो ये कितना हो जाएगा बत्तीस, यानी कि तीसरा नंबर हमें जो है किस प्रकार से मिलेगा, स्टार्टिंग के दोनों नंबर को ऐड करने के बाद उसमें एक कॉमन नंबर तीन ऐड करने पे हमें बत्तीस मिल जाएगा। तो हम यही लॉजिक जो है अब ऑप्शन में लगाएंगे, जिस भी ऑप्शन में ये लॉजिक बैठ जाएगा वही हमारा राइट आंसर बनने वाला है। तो सबसे पहले हम फर्स्ट वाला ऑप्शन चेक करेंगे। यहाँ पे हमें क्या दे रखा है, पहले दो नंबर है हमारे चौदह और पाँच, अगर इनको हम ऐड करें तो ये बनता है उन्नीस, और इसके अंदर अगर हम तीन ऐड कर दें तो ये होता है बाईस, जबकि हमारा तीसरा नंबर जो है ऑप्शन फर्स्ट वाले में उन्नीस है और यहाँ पे कितना आ रहा है बाईस, तो इसलिए पहले वाला विकल्प सही नहीं होगा। दूसरे वाला चेक करेंगे, दूसरे वाले ऑप्शन में हमें क्या नंबर दे रखा है, पच्चीस और बारह। पच्चीस और बारह को अगर हम ऐड करें वो होता है सैंतीस, अगर इसमें हम तीन ऐड कर दें तो ये होता है चालीस, जबकि दे रखा उनचास, तो ये भी नहीं बनेगा। उसी प्रकार हम थर्ड वाला ऑप्शन चेक करेंगे तो यहाँ पे हमें दे रखा है सात प्लस तीन होता है दस, इसके अंदर एक कॉमन नंबर तीन को ऐड करेंगे तो ये बनेगा तेरह, जबकि दे रखा है दस, तो ये भी नहीं बनेगा। ऑप्शन फोर्थ वाला इसका ऑटोमेटिकली राइट आंसर हो जाएगा। कैसे, अगर हम तेरह प्लस सात करें तो होता है बीस, और बीस में अगर हम तीन कॉमन नंबर जो हम लेके चल रहे हैं उसे ऐड कर दें तो ये होता है तेईस। तो इस प्रकार से ऑप्शन फोर्थ वाला जो है मैच कर जाएगा हमारे दिए गए क्वेश्चन के साथ। तो आप देख सकते हो किस तरीके से इन क्वेश्चन को सॉल्व करना, करना रहता है। आपको हर तरीके से सोचना पड़ता है। ये क्वेश्चन जो है काफ़ी ज़्यादा रिपीट हो रहे हैं और बच्चे से ही क्वेश्चन जो है छूट जाते हैं क्योंकि वो हर तरीके से इनको नहीं जज कर पाता है। तो आपको ध्यान रखना है, ये क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा आ रहे हैं, तो आपको ध्यान इन क्वेश्चनों की प्रैक्टिस करनी है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर चार है और क्वेश्चन नंबर चार का आप लोगों को जवाब देना है कमेंट में। देखते हैं कितने बच्चे इस क्वेश्चन का जवाब दे पाते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर पाँच है, देखो कैसे करेंगे अगला क्वेश्चन। यहाँ पे हमें ब्रैकेट में जो नंबर दे रखे हैं नौ चौवन छः, देखो यहाँ पे क्या लॉजिक लगने वाला है। यहाँ पे जो लॉजिक लगेगा वो है पहला नंबर, पहला नंबर दे रखा है नौ और तीसरा नंबर, इन दोनों को करेंगे मल्टीप्लाई तो हमें क्या मिलेगा, बीच वाला नंबर। तो बहुत ईजी सा है, क्या ध्यान देना है आपको, पहला नंबर और तीसरे नंबर को करेंगे मल्टीप्लाई जिससे कि हमें बीच वाला नंबर मिल जाएगा। तो यहाँ पे जो लॉजिक है बिल्कुल सिंपल सीधा है, आपको इसी लॉजिक को ध्यान में रखते हुए विकल्प में चेक करना है कौन से वाला विकल्प जो है इस लॉजिक के आधार पर सही बैठने वाला है। तो अगर हम पहले वाला विकल्प देखें, यहाँ पे पहला नंबर है तीन और तीसरे नंबर है छः। अगर हम तीन और छः को मल्टीप्लाई करते हैं तो हमें मिलेगा अठारह, जबकि दे रखा है पंद्रह, यानी कि ये नहीं बनेगा। उसी प्रकार अगर हम ऑप्शन सेकंड चेक करें, यहाँ पे हमें दे रखा है आठ और हमें दे रखा है नौ। आठ और नौ को अगर हम मल्टीप्लाई करें तो मिलता है बहत्तर, जबकि दे रखा है चौंसठ, इसलिए बी वाला भी विकल्प ठीक नहीं है। अगर हम सी वाला चेक करें तो हमें दे रखा है पहला नंबर है सात और तीसरा नंबर है बारह। अगर हम सात और बारह को मल्टीप्लाई करें तो कितना होता है चौरासी, जबकि दे रखा है चौहत्तर, तो इसलिए यह वाला भी नहीं बनेगा। तो ऑप्शन ऑटोमेटिकली फोर्थ वाला ठीक हो जाएगा, यानी कि पाँच और सात को अगर हम मल्टीप्लाई करेंगे तो पैंतीस मिलेगा। तो इस प्रकार से ऑप्शन फोर्थ इसका राइट आंसर बनेगा। तो आप देख सकते हो यहाँ पे किस प्रकार का लॉजिक लगा है, किस प्रकार से आपको सोचना है। तो इन सब क्वेश्चनों को आपको ध्यानपूर्वक देखना है, करना है, ताकि आप ईजिली इन क्वेश्चनों को कर सकें। ठीक है, क्वेश्चन नंबर छः देख लो। यहाँ पे हमें ब्रैकेट में जो नंबर दे रखे हैं वो है नौ पंद्रह चौबीस। अब देखो नौ पंद्रह चौबीस में क्या लॉजिक लग रहा है, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है ये। यहाँ पे नौ नंबर बनाने के लिए उन्होंने क्या करा है, थ्री इंटू थ्री, तो यहाँ से हमें नौ मिल गया है। उसी प्रकार पंद्रह को बनाने के लिए उन्होंने क्या करा है, थ्री इंटू फाइव, तो यहाँ से हमें पंद्रह मिल गया है। और चौबीस को बनाने के लिए उन्होंने क्या करा है, थ्री इंटू एट, तो यहाँ से हमें चौबीस मिल चुका है। यानी कि अगर आप देखोगे तो हर एक नंबर को प्राप्त करने के लिए कॉमन नंबर अगर आप देखोगे तो वो है थ्री, जो है मल्टीप्लिकेशन में आया हुआ है तीनों जगह पे। अब इसी लॉजिक के आधार पर हम आगे चेक करेंगे और वो कॉमन नंबर लेके आएंगे जिससे कि हम मल्टीप्लाई कर सकें, और किस विकल्प में ये लग सकता है वो देख लो आप। तो यहाँ पे जो विकल्प बनेगा वो है ऑप्शन थर्ड वाला सी। अगर आप देखोगे यहाँ पे हमें नंबर दे रखा है छः, और छः को अगर हम लेके आए कैसे बन सकता है, टू मल्टीप्लाई थ्री, तो यहाँ से हम छः प्राप्त कर लेंगे। दस कैसे बन सकता है, टू मल्टीप्लाई फाइव, तो यहाँ से हमें दस मिल जाएगा। और उसी प्रकार सोलह कैसे बनेगा, टू इंटू थ्री, तो यहाँ से हमें क्या मिल जाएगा, सोलह मिल जाएगा। तो अगर आप कॉमन देखोगे यहाँ पे दो कॉमन है, तीन तीन यहाँ पे देखने को मिल रहा है, पाँच पाँच यहाँ पे देखने को मिल रहा है, आठ आठ यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो आप लॉजिक को देख सकते हो किस प्रकार से यहाँ पे आपको थिंकिंग रखनी पड़ेगी, किस प्रकार से इन क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए सोचना पड़ेगा, ठीक है। तो आप देख सकते हो ऑप्शन थर्ड वाला इसका राइट आंसर बनेगा और लॉजिक आप यहाँ पे देख सकते हो किस प्रकार का लॉजिक लगा हुआ है। क्वेश्चन नंबर सात है, देखो ये वाला क्वेश्चन कैसे सॉल्व करेंगे। यहाँ पे हमें नंबर दे रखा है पाँच दस सत्रह, पाँच दस सत्रह। अब पाँच को प्राप्त करने के लिए उन्होंने क्या करा है, इन्होंने करा है दो का स्क्वायर प्लस वन, तो यहाँ से हमें मिल जाएगा पाँच। यानी कि कॉमन जो यहाँ पे आपको दिखेगा ना वो क्या मिलेगा वन, यानी कि दस को लेने के लिए हम क्या कर सकते हैं, तीन का स्क्वायर प्लस वन, तो कितना हो जाएगा दस। उसी प्रकार सत्रह को लेने के लिए हम क्या कर सकते हैं, चार का स्क्वायर प्लस वन, तो ये हो जाएगा सत्रह। तो आप देख सकते हो यहाँ पे जो लॉजिक क्या लगा है कि आपको स्क्वायर करना है, स्क्वायर करने के बाद एक कॉमन नंबर है वन, उसको प्लस करोगे तो उससे हमें पहला नंबर प्राप्त होगा, उसी प्रकार दूसरा, तीसरा। तो अब इसी लॉजिक को आपको ऑप्शन में लगाना है और कौन से वाला विकल्प यहाँ पे ठीक बैठेगा वो चेक करना है। तो ऑप्शन थर्ड वाले में हम लगाएंगे, तो सबसे पहले हम उसी में लगा देख लेंगे। तो सैंतीस हमें दे रखा है, तो हम क्या कर सकते हैं, छः का स्क्वायर कर सकते हैं। छः का स्क्वायर कितना होता है, छत्तीस, प्लस वन करेंगे तो हो जाएगा ये सैंतीस। उसी प्रकार सात का स्क्वायर करेंगे तो होता है उनचास, वन प्लस करेंगे तो ये हो जाएगा पचास। उसी प्रकार आठ का स्क्वायर करेंगे ये होता है चौंसठ, प्लस वन करेंगे तो ये हो जाएगा पैंसठ। तो आप देख सकते हो किस प्रकार से हमने इस क्वेश्चन को सॉल्व करा है, इसका लॉजिक देख सकते हो। सारे क्वेश्चनों में आपको कुछ ना कुछ नए लॉजिक लगते हुए दिखाई देंगे, पर आपको उन नंबरों को समझना पड़ेगा, जो नंबर दिए गए हैं उन पे अपनी थिंकिंग लगानी पड़ेगी, किस तरीके से मैं वो नंबर प्राप्त कर सकता हूँ और क्या उसमें लॉजिक लग सकता है। तो आप देख सकते हो ये क्वेश्चन काफ़ी रिपीट होते हैं और काफ़ी बच्चों से ये क्वेश्चन मिस हो जाते हैं, तो आपको इन क्वेश्चनों की अच्छी तरीके से प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आठ देख लो, देखो कि अगला क्वेश्चन कैसे सॉल्व करेंगे। यहाँ पे मैं ब्रैकेट में दे रखा है आठ, उन्नीस, तीस। तो कैसे सॉल्व करेंगे वाला क्वेश्चन? सबसे पहले उन्होंने क्या करा है, पहले वाला नंबर और एंड वाला नंबर यानी कि तीस, आठ और तीस को इन्होंने करा है ऐड। आठ और तीस को ऐड करेंगे तो हमें मिलेगा अड़तीस, और इस अड़तीस को उन्होंने करा है दो से डिवाइड, तो कितना मिलेगा हमें उन्नीस, और ये उन्नीस क्या है, बीच वाला नंबर। तो आपको ये वाला लॉजिक अब देखना है किस वाले विकल्प में सही बैठेगा। तो सबसे पहले हम चेक करेंगे ऑप्शन थर्ड वाला। ऑप्शन थर्ड में हमें दे रखा है बारह, पच्चीस, अड़तीस, तो बारह और अड़तीस को हम कर लेंगे ऐड, यहाँ से हमें मिलेगा पचास, पचास को हम करेंगे दो से डिवाइड तो हमें मिलेगा पच्चीस। तो हम कह सकते हैं ऑप्शन थर्ड वाला इसका राइट आंसर बनेगा, क्योंकि इसी विकल्प के अंदर जो हमें लॉजिक चाहिए वो इस वाले के अंदर सेट बैठ रहा है। तो आप देख सकते हो किसी प्रकार से डिवाइड करना पड़ सकता है, स्क्वायर करना पड़ सकता है, दो नंबर को ऐड करना पड़ सकता है, दो दो पेयर बनाने पड़ सकते हैं। तो आपको हर एक लॉजिक पे काम करना पड़ेगा। जो मैंने करा रहा हूँ वो स्पेसिफाई क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा रिपीट हो रहे हैं एग्जाम के अंदर, ठीक है। तो आपको ध्यानपूर्वक इन क्वेश्चनों को नोट डाउन भी करना है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नौ देख लो, काफ़ी अच्छा लॉजिक लगा इसके पीछे भी, आपको देख के पता चलेगा कि किस किस प्रकार से सोचना पड़ सकता है। देखो ये वाला क्वेश्चन कैसे करेंगे, यहाँ पे हमें ब्रैकेट में नंबर दे रखा है सात, सोलह, चौंतीस। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो नंबर दे रखा है उसको हम वन डिजिट बनाएंगे, मतलब कि जैसे सात है तो सात तो वन डिजिट है ही, उसके बाद हम सोलह को भी वन डिजिट बनाएंगे तो क्या बना सकते हैं, वन प्लस छः लिखेंगे तो ये बन जाएगा सात। उसी प्रकार चौंतीस को भी हम वन डिजिट बनाएंगे तो यानी कि थ्री प्लस फोर करेंगे तो ये बन जाएगा सात। तो यहाँ से हमारे पास जो है वन डिजिट क्या मिल रहा है, सेवन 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 मिल रहा है। तो हम इसी लॉजिक को अब चेक करेंगे विकल्प में और कौन से वाला इसके समान बैठेगा वो ढूंढेंगे। तो सबसे पहले हम ऑप्शन फोर्थ वाला लेंगे और फोर्थ के अंदर ये लॉजिक लगाएंगे, तो यानी कि फोर प्लस नाइन करेंगे तो ये बनता है थर्टीन। उसी प्रकार फाइव प्लस एट करेंगे तो ये बनता है थर्टीन और सेवन प्लस सिक्स करेंगे तो ये बनता है थर्टीन। अगर हम फर्दर भी इसको ब्रेक करें और वन डिजिट लेके आए, थ्री प्लस वन कितना होगा फोर, तो यहाँ से हम कह सकते हैं कि ऑप्शन फोर्थ वाला इसका राइट आंसर बनेगा, क्योंकि जो लॉजिक हमारा दिए गए क्वेश्चन में लग रहा है वही सेम लॉजिक जो है ऑप्शन फोर्थ में लग रहा है, तो ये हमारा राइट आंसर बनेगा। आप कोई भी लॉजिक लगा सकते हो, ज़रूरी नहीं है कि मेरा लॉजिक देखें, जो भी आपको सही लगे उसके आधार पर क्वेश्चन कर सकते हो, बस आपको आंसर से मतलब होना चाहिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर दस है और क्वेश्चन नंबर दस के अंदर जो लॉजिक लगा है वो भी काफ़ी अच्छा है। यहाँ पे हमें नंबर दे रखा है ब्रैकेट के अंदर तीन पाँच सात, तीन पाँच सात ये वो नंबर है जो किसी से भी डिवाइड नहीं होते हैं, इनको हम क्या बोलते हैं, प्राइम नंबर। तो प्राइम नंबर है ये तीन पाँच सात, तो हमें विकल्प में भी अब प्राइम नंबर ढूंढने हैं, वो कौन सा वाला विकल्प है जिसमें प्राइम नंबर दे रखे हैं। तो अगर आप देखोगे ऑप्शन बी देखोगे, बी के अंदर आपको तेईस, उनतीस और इकतीस, तेईस, उनतीस और इकतीस ये भी प्राइम नंबर है, ये सिर्फ अपने आप से डिवाइड हो सकते हैं और किसी दूसरे नंबर से नहीं डिवाइड हो सकते हैं, तो इसलिए ऑप्शन सेकंड वाला इसका राइट आंसर है। तो यहाँ पे ऑप्शन बी इसका राइट आंसर बनेगा। ठीक है, तो साथियों बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, इनको आपको ध्यानपूर्वक लगाना है। ये क्वेश्चन जो है काफ़ी ज़्यादा रिपीट हो रहे हैं हर एक गवर्नमेंट एग्जाम के अंदर, तो यहाँ से ये क्वेश्चन लगाने के बाद आपको हेल्प मिलेगी, कभी भी ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं तो आप इजीली कर पाएंगे। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ग्यारह है और ये क्वेश्चन जो है शब्द संबंधित है और इस प्रकार के क्वेश्चन भी काफ़ी ज़्यादा Analogy के बेस पे पूछे जाते हैं एग्जाम के अंदर, तो आपको ध्यानपूर्वक ये क्वेश्चन करने हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो मांस का शाकाहारी से ठीक वही संबंध है जो संबंध शराब का डैश से है। तो मांस का क्या संबंध होता है शाकाहारी से? जो मांस ना खाता हो तो वही संबंध होगा शाकाहारी के साथ मांस वाले का। तो शराब वाले का संबंध किस प्रकार से होगा डैश के साथ? तो वो होगा टिटोटलर, यानी कि मगज त्यागी, जो शराब ना पीता हो तो शराब का संबंध जो शराब ना पीता हो उससे होगा। ऑप्शन फर्स्ट वाला इसका राइट आंसर बनेगा। ठीक है, तो काफ़ी ज़्यादा ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं, हमने वही क्वेश्चन लिए हैं शब्द संबंधित जो काफ़ी ज़्यादा रिपीट रहे हैं एग्जाम के अंदर, तो ध्यानपूर्वक आप इनको नोट डाउन कर लेना। ठीक है, क्वेश्चन नंबर बारह है। क्वेश्चन नंबर बारह में हमें दे रखा है रोग का संबंध किससे है? दर्द के साथ। तो रोग में क्या होता है? दर्द होता है। जब आपको कोई रोग हो जाता है तो उसमें क्या होता है? पेन होता है, दर्द होता है। तो उसी प्रकार से जब दुर्घटना होती है तो उसमें क्या होता है? इसमें हमें इंजरी होती है, चोट लगती है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर बनेगा। क्वेश्चन नंबर तेरह है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बच्चे इसमें बहुत कंफ्यूज रहते हैं। यहाँ पे आपको दे रखा है पक्षी का संबंध पंखों से है। पक्षी जो है पंखों की मदद से उड़ पाते हैं। उसी प्रकार मछली का संबंध किससे होगा? तो देखो मछली का संबंध होगा पंख से। ऑप्शन थर्ड इसका राइट आंसर होगा। पंख वो होता है जो मछली को मदद करता है तैरने में, तो यहाँ पे ध्यान रखना है पंख जो इसका राइट आंसर बनेगा मछली के लिए। कंफ्यूज नहीं होना है, बहुत इंपॉर्टेंट है, नोट डाउन कर लेना, ये काफ़ी रिपीट होता है तो बच्चे बच्चे यहाँ पे कंफ्यूज होते हैं। पक्षी जो है किसकी मदद से उड़ पाते हैं? पंखों की वजह से उड़ पाते हैं। उसी प्रकार मछली जो है तैर पाती है पंख की वजह से। ठीक है, ध्यान रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये। क्वेश्चन नंबर चौदह देख लो, यहाँ पे आपको शब्द युग्म का चयन करना है। यहाँ पे आपको शब्द दे रखा है छोटा का संबंध है विनिमय से, तो छोटे को हम डिनोट करते हैं विनिमय के साथ। उसी प्रकार भारी को हम डिनोट करते हैं भार के साथ। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। ठीक है, ये शब्द बहुत कॉमन होते हैं पर जब एग्जाम में आते हैं तो कंफ्यूजिंग बहुत ज़्यादा पैदा करते हैं, तो इसलिए इनको आप बहुत ध्यान से देख लेना। ऐसे क्वेश्चन बहुत ज़्यादा रिपीट होते हैं, इस बारे में बार बार रिपीट कर रहा हूँ, इनको ध्यानपूर्वक नोट डाउन जरूर कर लेना आप लोग। ठीक है, क्वेश्चन पंद्रह है और इस क्वेश्चन में भी आपको शब्द युग्म का चयन करना है। शब्द क्या है? वृत्त और परिधि।
वृत्त और परिधि में क्या संबंध है? जो वृत्त है वो किससे बनता है? परिधि से बनता है। अगर हम कोई वृत्त बनाएंगे तो उसके अंदर क्या होगी? ये परिधि होगी, इसकी जो सर्कल बनेगा, इसकी जो ये बाउंड्री बनेगी, इसे हम क्या बोलेंगे? परिधि बोलेंगे। तो आपको विकल्प में चेक करना है कौन से वाला शब्द युग्म इससे मैच करेगा, तो वो है आयत का संबंध परिधि से होगा। ऑप्शन फोर्थ वाला इसका राइट आंसर बनेगा। जो आयत होता है उसमें यानी परिधि होती है और इस परिधि का संबंध जो है आयत से होता है, तो ऑप्शन फोर्थ वाला इसका राइट आंसर बनेगा। Question नंबर सोलह है, यहाँ पे आपको बताना है तारा आकाश गंगा से ठीक उसी प्रकार संबंधित है जिस प्रकार फूल डैश से संबंधित है। तारा और आकाश गंगा का क्या संबंध है? आकाश गंगा के अंदर तारों का बहुत बड़ा समूह आपको देखने को मिल जाएगा। उसी प्रकार फूल का जो समूह है वो हमें गुलदस्ते में देखने को मिलेगा। ऑप्शन थर्ड इसका राइट आंसर बनेगा। ठीक है, Question नंबर सत्रह है, जिस प्रकार तस्वीर का संबंध रंगीन से है ठीक उसी प्रकार अक्षर का संबंध डैश से होगा। तो तस्वीर का संबंध रंगीन से किस प्रकार होगा? अगर कोई तस्वीर है, अगर उसके अंदर रंग नहीं होंगे तो वो कैसी लगेगी? रंगहीन लगेगी और समझ नहीं पाएंगे उसको हम। तो उसी प्रकार जो अक्षर हैं अगर वो बोल्ड नहीं होंगे तो हम उनको समझ नहीं पाएंगे, पढ़ नहीं पाएंगे। तो इसलिए अक्षर का संबंध किससे होगा? मोटा से होगा, बोल्ड से होगा। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर बनेगा। ठीक है, Question नंबर अठारह है, इजी क्वेश्चन है। यहाँ पे आपको शब्द युग्म बताना है, जिस प्रकार से वस्त्र का संबंध सिलाई करना है तो वही संबंध आपको देख के बताना है किसमें बनेगा। तो वस्त्र का संबंध सिलाई करना है, मतलब कि अगर कोई वस्त्र है जब तक उसकी सिलाई नहीं की जाएगी तो वो पहनने योग्य नहीं बनेगा। उसी प्रकार से कोई व्यंजन है अगर उसको पकाया नहीं जाएगा तो वो खाने योग्य नहीं बनेगा। तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर बनेगा। Question नंबर उन्नीस है और यहाँ पे आपको बताना है प्रयोग का नवाचार से ठीक वही संबंध है जो संबंध अध्ययन का डैश से है। तो प्रयोग का नवाचार से किस प्रकार संबंध होता है? जब हम कुछ प्रयोग करते हैं, खोज करते हैं तो वो नवाचार में बदल जाती है। उसी प्रकार से अध्ययन जो है, जब हम कुछ पढ़ते हैं तो वहाँ पे हमें सीखने को मिलता है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर बनेगा, सीखना, अध्ययन करना, सीखना, प्रयोग करना, नवाचार करना, कुछ नई खोज करना। तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर बनेगा। Question बीस है, अच्छा क्वेश्चन है ये भी। जिस प्रकार थका हुआ का संबंध कमजोर से है ठीक उसी प्रकार उदास का संबंध किससे होगा आपको बताना है। तो यहाँ पे थका हुआ का संबंध किससे है? कमजोर से है। तो ये क्या है? ये एक सिमिलर वर्ड है, सिनोनिम है। थका हुआ का सिनोनिम होता है कमजोर, तो उसी प्रकार उदास का जो सिनोनिम होता है वो भी उदासी होता है, यानी कि डिप्रेस्ड होता है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर बनेगा। कंफ्यूज नहीं होना है कि आपको सेम शब्द दे दिया है विकल्प के अंदर तो आप उससे कंफ्यूज हो जाओ, ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ पे सिनोनिम ही पूछा गया है। थका हुआ को हम कमजोर बोलते हैं तो उदास को हम उदासी बोलते हैं, डिप्रेस बोलते हैं इंग्लिश में, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। ठीक है, Question नंबर इक्कीस है और इस क्वेश्चन में आपको शब्द युग्म बताना है जिस प्रकार से डॉक्टर का संबंध अस्पताल से है तो आपको विकल्प में देख के बताना है किसका संबंध होगा सही।
कौन सा युग्म सही मैच होगा? तो यहाँ पे डॉक्टर का संबंध अस्पताल से है, मतलब कि डॉक्टर कहाँ पे मिलते हैं? अस्पताल में मिलते हैं। उसी प्रकार से शिक्षक कहाँ मिलते हैं? विद्यालय के अंदर मिलते हैं। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर बैठेगा। ठीक है, Question नंबर बाईस है, स्केटिंग का रिंग से ठीक वही संबंध है जो संबंध टेनिस का डैश से है। तो स्केटिंग का संबंध रिंग से कैसे है? स्केटिंग जो है रिंग के अंदर की जाती है। आपने देखा होगा जो लोग स्केटिंग करते हैं वो रिंग के अंदर ही कर रहे होते हैं। तो उसी प्रकार से टेनिस जो है कोर्ट में खेला जाता है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर बनेगा। ठीक है, Question नंबर तेईस है, आलस्य का सजगता के साथ वही संबंध है जो संबंध शत्रुता का डैश के साथ है। तो आलस्य का सजगता के साथ क्या संबंध है? ये एंटोनियम है आलस्य का सजगता। तो उसी प्रकार शत्रुता का जो एंटोनियम बनेगा वो है आत्मीयता, यानी कि मित्रता। आत्मीयता, मित्रता, शत्रुता का एक एंटोनियम है। ठीक है, तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। Question नंबर चौबीस है और यहाँ पे आपको शब्द युग्म बताने हैं जिस प्रकार से स्तनपायी का संबंध भालू से है, तो दिए गए विकल्प में से कौन सा पेयर सही बनेगा? भालू का संबंध स्तनपायी से है और भालू जो है एक स्तनपायी है जो बच्चे पैदा करता है, अंडे नहीं देता है। उसी प्रकार से आम जो है फलों का राजा भी है और साथ में आम जो है फल के अंदर ही आता है। तो इस प्रकार से यहाँ पे जो सही युग्म बनेगा वो है ऑप्शन थर्ड वाला। ठीक है, Question पच्चीस है और यहाँ पे आपको शब्द युग्म बताना है जिस प्रकार से सेना का संबंध जर्नल से है, तो दिए गए विकल्प में से कौन से वाला युग्म सही होगा? तो सेना के अंदर जर्नल मुखिया होता है जो कमांड देता है, उसी प्रकार से कंपनी के अंदर डायरेक्टर इंपॉर्टेंट होता है जो कंपनी को दिशा देता है, तो इसलिए ऑप्शन डी इसका राइट आंसर बनेगा। ठीक है, Question नंबर छब्बीस है, यहाँ पे भी आपको शब्द युग्म बताना है जिस प्रकार से मुस्कान का संबंध हंसी से है, तो दिए गए विकल्प में से कौन सा युग्म सही बनेगा? तो मुस्कान का मतलब हंसी होता है, तो उसी प्रकार से बोलने का संबंध जो है चिल्लाने से होता है। ऑप्शन फोर्थ इसका सही युग्म बनेगा। ठीक है, Question नंबर सत्ताईस है, यहाँ पे भी आपको शब्द युग्म बताने हैं जिस प्रकार से तापमापी का संबंध तापमान से है, तो दिए गए विकल्प में से कौन से वाला राइट पेयर बैठेगा? तो तापमापी से हम तापमान मापते हैं, तो उसी प्रकार से एनीमोमीटर से हम हवा की गति नापते हैं। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर बैठेगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ। Question नंबर अट्ठाईस है और इस क्वेश्चन में आपको बताना है जिस प्रकार से शरीर का संबंध विटामिन से है, तो आपको बताना है फसल का संबंध किससे होगा। तो शरीर का संबंध विटामिन से है, कैसे है? शरीर को जो न्यूट्रिशन मिलते हैं वो कहाँ से मिलते हैं? विटामिन से मिलते हैं। उसी प्रकार फसल को जो न्यूट्रिशन मिलते हैं वो उर्वरक से मिलते हैं। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर जाएगा। Question नंबर उनतीस है, यहाँ पे भी आपको शब्द युग्म बताने हैं। जिस प्रकार से सुई का संबंध सिलाई से है तो दिए गए विकल्प में से कौन से वाला युग्म सही बैठेगा? तो सुई से हम क्या करते हैं, सिलाई करते हैं। उसी प्रकार छैनी से हम तराशना करते हैं, नकाशी करते हैं। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर बनेगा। ठीक है, Question नंबर तीस है और यहाँ पे भी आपको शब्द युग्म बताना है। जिस प्रकार से मंत्री परिषद का संबंध मंत्री से है तो ऑप्शन में से किस वाले विकल्प का युग्म सही है? तो मंत्री परिषद का संबंध मंत्री से है, तो मंत्री परिषद उसको बोलते हैं जहाँ पे मंत्रियों के समूह होते हैं, उस मंत्री के समूह को हम मंत्री परिषद बोलते हैं। उसी प्रकार संगीतकार, जहाँ पे बहुत सारे संगीतकार होते हैं उसको हम बैंड बोलते हैं। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर बनेगा। ठीक है, तो साथियों यहाँ पे हमने Analogy से 30 Question देखे हैं और ये 30 Question जो है आपको हेल्प करेंगे आपके गवर्नमेंट एग्जाम में। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो रीजनिंग में, ये Question काफ़ी ज़्यादा रिपीट रहते हैं और काफ़ी कंफ्यूजिंग Question रहते हैं, तो ध्यानपूर्वक इन क्वेश्चनों को लगा लेना ताकि आप कभी भी ऐसे Question आपके एग्जाम में आए तो आप ईजिली अटैम्प्ट कर सकें। साथ में हम और भी वीडियो लेके आएंगे इसी तरीके की टॉपिक्स के ऊपर, जहाँ से आपको हेल्प मिल जाएगी, आपकी प्रिपरेशन बेहतर हो जाएगी। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, बेल आइकन क्लिक भी कर लेना ताकि आपके पास सारे नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पहुँचते रहें। और अगर आपको Daily News Paper चाहिए तो मैंने WhatsApp Channel बना रखा है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ज्वाइन कर लेना, जहाँ पे आपको Daily News Paper जो है ईजिली पीडीएफ में मिल जाएंगे। ठीक है, तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। राधे राधे।